हेलो दोस्तों आप सक का सौगत हैं मेरे इस यूट्यूब चैनल में और आज हम बात कनवाले नवरात्री के आंठ वे दिन यानी माग और एके कहानी के चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना के सिदेरी के कहां जाता है कि भगवान शुई को पती की रूप में प्राप्त करने के लिए इन्होंने कठो तपस्या की थी जिससे इनका शरीर काला पढ़ गया इनकी कठो तपस्या से महादेव प्रसन हो गये और इनकी प्रात्ना सुईकार कर ली इनके शरीर का रंग तपस्या से काली हो जाने के कारण माध्यों ने इने गंगा जर्शों दोया तो ये फिर से गोरे रंग वाली हो गई इसी कारण इनका नाम गोरी पड़ गया कहां ये जाता है कि अश्ठमी के दिन रखने से बक्तों को उनका मन चाहा जिवन साथी मिलता है मां गोरी की एक अन्य कथा भी प्रचली गई और शेर उनके तपस्या पूरी करने का इंतजार करने लगा इस इंतजार में वो काफी कमजोर हो गया देवी जब तपसे उठी तो शेर की दशा देखकर उन्हें उस पर बहुत दया आई मा ने उसे अपनी सवारी ली और एक प्रकार से उसने भी मां के साथ तपस्या क देवी महागोरी का अत्यंत गौर वर्ण है इनके वस्तर और आबोशन सपेद है इनकी चार बुजाएं है महागोरी का वहान बैल है देवी के दाइने और के उपर वाले हाथ में अबय मुद्रा और निचले वाले हाथ में तृशुले बाय और के उपर वाले हाथ में डमरू और निचले वाले हाथ में वर मुद्रा है दोस्तो आप सोब को में